नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttarakhand की खास खबरों पर। देहरादून में प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की अध्यक्षता में होगी। बैठक राज्य सचिवालय स्थित विश्वकर्मा भवन के चंद्र सिंह गढ़वाल सभागार में होगी। बैठक में 11 तक सरकारी और निजी स्कूल खोले जाने के प्रस्ताव पर चर्चा हो सकती है। इससे पहले हुई प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक में Uttarakhand चिकित्सा शिक्षा विभाग और Uttarakhand अधीनस्थ नर्सिंग सेवा नियमावली में संशोधन को मंजूरी दी गई थी। मौसम विज्ञान ने पर्वतीय जिलों में बर्फबारी और मैदानी इलाकों में ओलावृष्टि की चेतावनी जारी की है। इससे देहरादून समेत अन्य इलाकों में ठंड बढ़ेगी। देहरादून में सुबह कोहरे की धुंध छाई रही। इससे यातायात पर खास असर पड़ा। लोग वाहनों की लाइट जलाकर चलते नजर आए। और वहीं हरिद्वार Mahakumbh में विभिन्न राज्यों के लिए परिवहन निगम 200 बस चलाएगा। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। हरिद्वार कुंभ के सहायक महाप्रबंधक को व्यवस्था दुरुस्त करने की जिम्मेदारी सौंप दी गई है। माना जा रहा है कि लंबे समय से घाटे में चल रहे परिवहन निगम के लिए कुंभ संजीवनी लेकर आएगा। कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए Uttarakhand सरकार ने आरटीपीसीआर और रेपिड एंटीजन जांच की दरें घटा दी हैं। निजी पैथोलॉजी प्रयोगशालाओं में आरटीपीसीआर की जांच पाँच सौ रुपये और रेपिड एंटीजन की जांच चार सौ सत्ताईस रुपये में होगी। कोविड जांच के लिए प्रदेश सरकार ने दूसरी बार दरें घटाई हैं। आरटीपीसीआर सैंपल की जांच दर अब तक नौ सौ रुपये में थी, जिसे घटाकर पाँच सौ रुपये प्रति सैंपल कर दिया गया। डोईवाला में रोडवेज बस और कार की आपस में भिड़ंत हो गई है। कार सवार एक युवक की मौत हो गई, जबकि कार चालक गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिसे अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती करा दिया गया है। पुलिस ने आरोपी बस चालक और परिचालक को हिरासत में लिया। ऋषिकेश में बिजनौर के दो युवक गंगा नहर में नहा रहे थे। नहाने के दौरान दोनों युवक नदी की तेज धाराओं में बहने लगे। नहर में युवकों को बहता देख स्थानीय लोगों ने कड़ी मशक्कत के बाद एक युवक को बचा लिया, जबकि दूसरा युवक नदी के तेज बहाव में ओझल हो गया। लक्ष्मण झूला पुलिस ने रेस्क्यू अभियान चलाया, लेकिन युवक का कोई पता नहीं लग पाया। ऋषिकेश में बिजली चोरी होने की सूचना पर देहरादून से आई ऊर्जा निगम की विजिलेंस टीम ने बैराज स्थित सिंचाई विभाग की आवासीय कॉलोनी में छापा मारा। इस दौरान करीब 10 सरकारी क्वार्टरों में बिजली चोरी पकड़ में आई है। टीम की ओर से 10 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।